मेंली ये कितने टाइप के होते हैं ये चार टाइप के होते हैं कौन कौन से हैं पॉली चीटा, ओलिगो चीटा, हिरुडीनिया और आर्की एनलीडा poly means many और cheetah means bristles और hair यहाँ पे आप diagram में देख सकते हो अर्थ warm के जो छोटे छोटे bristles जैसे पाये जाएंगे ठीक तो इनमें बहुत सारे हैं इसलिए यह poly cheetah class में आएगा तो यह mainly कैसा होगा यह terrestrial होगा और इनमें klitelum जो है वो present होगा यहाँ पे आप उसमे klitelum देख रहे होंगे ना उबरा उबरा सा यह देखिए यहाँ पे cocoon formation होता है ठीक और यह कैसे हैं monoseous होते हैं मतलब कि इनमें male और female organ जो है वो एक ही individual में पाया जाएगा sexes are not separated इसका example है बहुत common है earthworm जिसका नाम क्या है ferritima ferritima को earthworm कहते हैं और क्या है tubiflex यह bloodworm इसको बोलते हैं यह क्या है यह water pollution indicator है मतलब कि यह हम इसको use कर सकते हैं water का organic pollution level को measure करने के लिए ठीक अब आएए देखते हैं oligo oligo means few cheetah, cheetah means hairs or bristles तो आप देख रहे हैं यहाँ पे उसके diagram में ठीक, bristles और hair जैसे हैं लेकिन इन में कम होंगे poly cheetah से कम होंगे इसलिए इसका नाम few हो गया mostly यह marine है larval stage present होगी अगर larval stage present है तो development कैसा होगा indirect development होगा यह carnivorous होते हैं इसका example है neris साइद आपने देखा भी होगा और इसमें यह देखिए यह पेरा पोडिया है पेरा पोडिया मतलब पेरा मिन्स surrounding पोडिया मिन्स leg और appendages फिर आएए देखते हैं हिरूडीनिया इसका example है हम सब जानते इसमें एक chemical पाया जाता है कौन सा हिरूडीन यह ectoparasitic होते हैं और इनका habitat कैसा होता है aquatic होता है तो जो इनमें हिरूडीन chemical पाया जाता है वो कैसा होता है anticoagulant होता है जिसको हम medicine purpose से यूज करते हैं यह blood clot होने से बचाता है तो यह हो गया यह तीनों class mainly आपको ध्यान रखना है archi anilida इतना important नहीं है पर फिर भी आएए देख लेते हैं archi means Greek word है इसका मतलब होता है first जो first anilida जब इनका evolution हो रहा था तो यह सबसे पहले develop हुआ था anilida के form में तो इसलिए archi anilida यह exclusively marine है completely marine water में पाया जाएगा larval stage present होगी अब इसके example देख लेते हैं polygordius dinophilus और protodrillus तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बड़ तीन class important है उनको ध्यान रखिएगा और तीनों classes के इनके example आप ध्यान रखिएगा किसका example आर्थवाम है किसका neris है किसका leech है चली ओके थैंक्यू और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा